Hello everyone, welcome to Rupa's passion world. दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही खास रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। ये रेमेडी आपकी स्किन को इंस्टेंट ब्राइट कर देगा, डीपली क्लीन करेगा। अगर आपके स्किन में टैन है या फिर स्किन में कालापन आ गया है उसे दूर करेगा। अगर आपके स्किन में एजिंग साइन आना स्टार्ट हो गई है, जैसे कि फाइन लाइंस, रिंकल, इस तरह की प्रॉब्लम है, स्किन में बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, मुरझाया हुआ है, अगर आपके स्किन में टैन या फिर डार्कनेस की प्रॉब्लम है तो फिर ये उसे कम करेगा। अगर आपके स्किन में डार्क स्पॉट है, एक्ने होने के बाद भी उसका जो स्पॉट है वो रह जाता है, या फिर स्किन बिल्कुल ही मुरझाया हुआ डल है, स्किन में बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, तो इन सारे प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा आज का ये रेमेडी। और आपके स्किन में ना लेके आएगा पार्लर फेशियल जैसा ग्लो और स्किन को एकदम लाइटन ब्राइटन और सॉफ्ट स्मूथ बना देगा। तो चलिए फटाफट से रेमेडी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए कच्चा आलू। आलू को मैंने धो के उसे पील ऑफ कर लिया है। आलू में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती है जो कि हमारी स्किन को लाइटन ब्राइटन करती है। दाग धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन, पुराने से पुराने पिगमेंटेशन को भी आलू कम कर देता है। सन टैन को ये प्रिवेंट करता है और आपकी स्किन को लाइटन ब्राइटन बनाता है। आलू हमारे स्किन को ना नेचुरली ब्लीच करता है। इसमें नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती है जो कि स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है, स्किन को रिपेयर करती है और स्किन को ब्राइट बनाती है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया है, आलू को अच्छी तरह से ग्रेट करके इस तरह से हाथों से दबा के इसका मैंने रस निकाल लिया है। आप चाहे तो मिक्सी में इसे पेस्ट कर सकते हैं और उसके बाद छान के इसका रस निकाल सकते हैं। दोस्तों, और एक बात का ख्याल ध्यान रखना है कि आपको ये सफ़ेद आलू ही लेना है, आपको पहाड़ी आलू या फिर लाल आलू इस्तेमाल नहीं करना है, आपको सिर्फ सफ़ेद आलू लेना है। इसमें नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती है जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा है। अब देखिए, हमें यहाँ पर करीबन चार चम्मच के बराबर आलू का रस मिल गया है और मैं इसे दो पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ। आधा मैं रख रही हूँ और दो चम्मच के बराबर आधा मैंने यहाँ पर ले लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच शहद। शहद में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन, मिनरल्स होते हैं। तरह तरह के फूलों की जो एक्सट्रैक्ट है वो इसमें होती है जो कि आपके स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। आपकी स्किन से ये फाइन लाइंस को दूर करती है, स्किन में ग्लो लेके आती है, अंदर से कंडीशनिंग करती है, आपकी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ बनाती है। मधु हमारे स्किन के लिए, हनी हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड करूँ एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी में भी ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और ये स्किन ब्राइटनिंग प्रॉपर्टीज़ है। कॉफ़ी हमारी स्किन को ब्राइट करती है, आपके रंग को निखारती है, दाग धब्बे को कम करती है और स्किन में ना एक चमक, एक शाइन, एक ग्लो लेके आती है। तीनों चीज़ों को मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर और एक चीज़ ऐड करूँ, वो है बेसन। बेसन हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है, हमारे स्किन को जेंटली क्लीन करती है, नेचुरल जो हमारे स्किन की ऑयल है उसे बिल्कुल भी हार्म नहीं करती है और स्किन को भी लाइटन ब्राइटन करती है। डेड स्किन की जो लेयर है उसे भी रिमूव करने में बेसन मदद करती है। तो इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और हमारा anti ageing skin brightening face mask बिल्कुल तैयार है। चलिए देखते हैं इसे किस तरह से अप्लाई करना है। और आज जो मैं रेमेडी शेयर करनी हूँ ना, वो लड़का लड़की टीनेजर कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। और ये जो रेमेडी है ये हफ़्ते में आप दो से तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट ये आपको देगा। तो इस तरह से आपको मिक्स कर लेना है। तो हमारा ये जो स्मूथ सा फेस पैक है, क्लेंज़र है, वो बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले आपको अपनी स्किन को क्लेंस कर लेना है किसी किसी फेस वॉश से। अगर आप घर में हैं तो नॉर्मल वाटर से भी स्किन को अच्छी तरह से क्लेंस कर सकते हैं। उसके बाद अच्छी तरह से आपको इसे फुल फेस पे अप्लाई करना है। जिस तरह से आप फेस पैक अप्लाई करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से इसे फुल फेस पे अप्लाई करना है। ये क्या करेगा, आपकी स्किन को टाइट करेगा, आपकी स्किन को ब्राइट करेगा। अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे हैं, टैनिंग की प्रॉब्लम है, उसे भी ये कम करेगा और ये आपके स्किन में ना नेचुरली ग्लो लेके आएगा। अगर आपके स्किन में ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है या फिर स्किन में बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, स्किन बिल्कुल बेजान मुरझाई हुई डल दिखने लगी है और आजकल तो गर्मियों का मौसम चल रहा है, यहाँ पर हमारे स्किन में बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है, स्किन काला पड़ जाता है, स्किन में एक डलनेस आ जाता है, स्किन रूखा रूखा सा बेजान सा हो जाता है। तो इस तरह की सारी प्रॉब्लम को ये ख़त्म करेगा, आपकी स्किन को रिवाइटलाइज करेगा। तो इस तरह से अच्छी तरह से आपको अपने फेस पे अप्लाई करना है। मैं मेरे फेस पे अप्लाई करके दिखा रही हूँ, आप चाहे तो इसे फुल बॉडी में अप्लाई कर सकते हैं, आपके हाथ पा, गर्दन पे, बैक पे, कहीं पे भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट नेचुरल रेमेडी है, बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है, तो कोई भी इसे इस्तेमाल कर सकता है। तो अच्छी तरह से इसे फुल फेस पे आपको अप्लाई कर लेना है। उसके बाद इसे पाँच मिनट तक छोड़ देना है ताकि ये आपकी स्किन में काम कर सकते और आपकी स्किन को डीपली क्लीन कर सके, लाइट एंड ब्राइटन कर सके। तो पाँच मिनट बाद मैं क्या कर रही हूँ, मेरे हाथ में थोड़ा सा पानी लिया है। अब इसे फेस को अच्छी तरह से इस तरह से मसाज करते हुए, रब करते हुए आपको इसे धो लेना है। ये आपकी स्किन से टैनिंग को रिमूव करेगा, डेड स्किन सेल की जो लेयर है उसे भी रिमूव करेगा। और इस तरह से आप अगर रब करते हुए, मसाज करते हुए आपको इसे निकालेंगी ना, तो स्पोर्ट्स के अंदर जो गंदगी है या फिर आपकी स्किन में जितनी भी ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स है वो भी निकल जाएगा। और आप इसे आंखों के नीचे भी अप्लाई कर सकते हैं। मैंने देखा, आपने देखा ना, मैंने मेरे आंखों के नीचे भी हल्के हाथों से इसे मसाज दे दिया है। अब मैं इसे नॉर्मल वाटर से क्लीन कर लूँगी। अब मैं एक गीले टॉवल की मदद से मेरे फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर रही हूँ और आप देख सकते हैं स्किन कितना क्लियर, ब्राइट और ग्लोइंग लग रहा है। ये आपकी स्किन से ना जितनी भी मैल है, गंदगी है, टैनिंग है, उसको रिमूव करेगा, स्किन को लाइट एंड ब्राइटन करेगा और स्किन में ना ग्लो भी लेके आएगा। तो इस तरह से अच्छी तरह से आपको इसे क्लीन कर लेना है। और फेस को धोने के बाद आप देख सकते हैं फेस कितना क्लीन, क्लियर और ब्राइट दिख रहे हैं। अब हम बनाएंगे एक एंटी एजिंग सीरम जो कि आपकी स्किन को लाइट एंड ब्राइटन करेगा और एजिंग साइन को भी कंट्रोल करेगा। तो इसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, मैं जो आधा आलू का रस मैंने रख दिया है, जो दो चम्मच, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ कॉफ़ी। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है।
सन टैन को प्रिवेंट करता है, टैनिंग को दूर करता है। अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे है या फिर स्किन में एक्ने रैशेस की प्रॉब्लम है, उसे भी ये कम करती है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच, उससे भी कम ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को ना सॉफ्ट, स्मूथ, सपल बनाती है, fine lines, wrinkles, ageing sign को दूर करती है और स्किन को नरिश करती है, नेचुरली ग्लो करने में मदद करती है। आपके पास जो भी नाइट क्रीम या फिर मॉइस्चराइज़र, सीरम जो भी है, आप उसका इंग्रेडिएंट्स देख सकते हो, उसमें ना ग्लिसरीन आपको ज़रूर मिलेगा। ग्लिसरीन स्किन के लिए इतना अच्छा है जो कि आपकी स्किन में ना एक मैजिक का तरह काम करता है। अब फेस को अच्छी तरह से तो हमने क्लीन कर लिया है, अब इसे आपके फेस में अच्छी तरह से मसाज देना है। कम से कम 10 मिनट तक इस तरह से आपको अपने फेस में मसाज देना है। तो पहले क्या करना है, फुल फेस में अच्छी तरह से इसे अप्लाई कर लेना है, उसके बाद इसे मसाज देना है। आंखों के नीचे आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, ये आपकी आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल है उसे कम करने में मदद करता है, फाइन लाइंस, रिंकल्स जो है उसे कम करने में मदद करता है, स्किन में ग्लो लेके आता है, स्किन को नरिश करता है। आपको दोनों हाथों से अच्छी तरह से मसाज देना है। मसाज देने से क्या होता है, स्किन में ब्लड सर्कुलेशन होता है, जिसकी वजह से स्किन में बहुत ही अच्छा ग्लो निखार आता है। इस तरह से आपको अपलिफ्ट करके इसे मसाज देना है। इससे क्या होगा, आपकी स्किन अगर लटक गई है, एजिंग साइन आना स्टार्ट हो गई है, तो इस तरह की प्रॉब्लम को ये दूर करता है, स्किन को टाइट बनाता है, स्किन को जवा, यंग और ग्लोइंग बना के रखता है। तो इस तरह से अच्छी तरह से आपको अपने फेस में मसाज देना है। मसाज देने के बाद इसे आपकी स्किन में 10 से 15 मिनट तक इस तरह से छोड़ देना है, ताकि ये जो रेमेडी है आपकी स्किन में बहुत ही अच्छी तरह से वर्क कर सके। तो देखिए मैंने मेरे फेस में इसे अप्लाई कर लिया है और ये जो सीरम है ना, ये आपके स्किन को लाइट एंड ब्राइटन करेगा, एकदम सॉफ्ट स्मूथ सफल कर देगा। एक बार आप इसे अप्लाई करके देखिए, इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा ना कि आप इसे ज़रूर करवाते रहेंगे। और ये जो रेमेडी है ये लड़का लड़की टीनेजर कोई भी इस्तेमाल कर सकता है और इसे आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी टैनिंग को भी दूर करेगा, स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगा, एजिंग साइन को भी दूर करेगा, स्किन में एक ग्लो लेके आएगा। तो इसे रख देने के बाद पंद्रह मिनट तक मैंने मेरे फेस पे छोड़ दिया है। उसके बाद एक गीले टॉवल की मदद से फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर रही हूँ और रिजल्ट आप देख सकते हैं कितना क्लियर, ब्राइट और ग्लोइंग लग रहा है। ये आपके स्किन को ना ग्लो करने में भी मदद करेगा और स्किन को लाइट एंड ब्राइटन भी करेगा। इसके बाद पानी से फेस को धो लेना है। पानी से फेस को धोने के बाद आप देख सकते हैं स्किन बहुत ही सॉफ्ट एंड स्मूथ फील कर रही हूँ। रियली गाइस, अगर आप इसे एक बार ट्राई करेंगे ना तो आपके स्किन भी सॉफ्ट, स्मूथ और ग्लोइंग बन जाएगा। और ये आपके स्किन से ना जो दाग धब्बे हैं, झाइयाँ, पिगमेंटेशन, एजिंग साइन उसे भी कम करेगा और आपके स्किन को एकदम लाइट एंड ब्राइट एंड ग्लोइंग बना देगा। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।